सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे पीएनबी ने अपने क्वार्टरली रिजल्ट डिस्क्लोज कर दिए हैं। तो कैसे रहे हुए Punjab National Bank के रिजल्ट्स और इसका जो इम्पैक्ट है वो हमें कैसा देखने को मिलेगा। तो कंसोलिडेटेड और स्टेट जो स्टैंड लोन रिजल्ट्स है वो दिए गए हैं और यहाँ पर all figure in rupees lakh में है। ये स्टैंड लोन देखेंगे और इसको जो है अभी हम करोड़ में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो आपके पास जो इंटरेस्ट से अर्न किया है करंट क्वार्टर के दौरान वो है लगभग आप लोग देखोगे दो लाख पिचासी सॉरी भी अट्ठाईस लाख पचपन हज़ार छः सौ तिरतालीस लाख करोड़ में कन्वर्ट करें तो बनता है अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़ हमें देखने को मिल रही है इनकम इंटरेस्ट इंटरेस्ट से जो इन्होंने अर्न किया है। ये प्रीवियस क्वार्टर में था और ये प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में, तो यानी प्रीवियस क्वार्टर के मुकाबले में इन जो इंटरेस्ट से अर्न किया है वो काफ़ी अच्छा है। टोटल इनकम की बात करें तो टोटल इनकम आपके बारे है बत्तीस हज़ार एक सौ पैंसठ करोड़ की, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में बत्तीस हज़ार तीन सौ इकसठ करोड़ थी। प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ उनासी करोड़ की। तो ईयर टू ईयर इनकम में जंप है एंड क्वार्टर टू क्वार्टर आप कंपेयर करो तो जो इनकम है वो हमें टूटते हुए नजर आई, इसकी टोटल इनकम है। इसके बाद आप लोग देखोगे भी इसके जो एक्सपेंस है यानी जो खर्चे किए हैं एक्सपेंडिचर, तो वो यहाँ पर देखोगे पच्चीस हज़ार पाँच सौ चौरासी करोड़ के प्रीवियस में पच्चीस हज़ार नौ सौ पैंतालीस और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में बाईस हज़ार छः सौ ग्यारह करोड़ के। तो ईयर टू ईयर इसके एक्सपेंस बढ़े हैं and quarter to quarter compare करोगे तो एक्सपेंस में गिरावट है। बट अब की बार जो रिवेन्यू है एक्सपेंस से फिर ज़्यादा है भाई, मत एक्सपेंस से रिवेन्यू ज़्यादा, मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया। बट प्रॉफिट से पहले आप लोग देखोगे प्रोविजंस, जो प्रोविजंस हमें अब की बार देखने को मिल रही है वो यहाँ पर देख सकते हो भी लगभग एक हज़ार एक सौ एक हज़ार तीन सौ बारह करोड़ की, जबकि प्रीवियस में क्या थी एक हज़ार पाँच सौ अठासी, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में तीन हज़ार नौ सौ पैंसठ। तो प्रोविजंस भी हमें जो है इसकी कम होते हुए नज़र आ रही है। इसके अलावा जो प्रॉफिट्स हैं वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी नेट प्रॉफिट या लॉस फॉर the period अगर बात करें तो अब की बार लगभग तीन हज़ार दो सौ इक्यावन करोड़ का प्रॉफिट बना है, जबकि प्रीवियस में क्या था तीन हज़ार दस करोड़ का और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक हज़ार दो सौ पचपन करोड़ का। ईयर टू ईयर कंपेयर करोगे हंड्रेड परसेंट से प्रॉफिट्स में जंप है और वहीं क्वार्टर टू क्वार्टर भी आपको प्रॉफिट्स में काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिल रहा है सात आठ परसेंट के करीब। तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट अभी इम्पैक्ट बिल्कुल पॉजिटिव रहना चाहिए। और बाकी net NPA gross NPA आप लोग ये और यहाँ पर आपको दिखा देते हैं आखिरकार ये कैसे हैं। तो नेट एनपीए की अगर मैं बात करूँ तो अब की बार नेट एनपीए क्या है पाँच हज़ार नौ सौ तीस करोड़ का, प्रीवियस में क्या था छः हज़ार सात सौ अट्ठानवे करोड़ और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो वहाँ पर आप लोग देखो सत्रह हज़ार एक सौ उनतीस करोड़ था। तो year to year and quarter on quarter दोनों जगहों पर जो इसके नेट एनपीए है उसमें गिरावट है। और वहीं ग्रॉस एनपीए भी आप लोग देखोगे इक्यावन हज़ार दो सौ बासठ करोड़ के रहे हैं, जबकि प्रीवियस में क्या थे छप्पन हज़ार छप्पन हज़ार तीन सौ तिरतालीस करोड़ के और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में सत्तर हज़ार आठ सौ निन्यानवे। तो gross NPA and net NPA दोनों में हमें जो है गिरावट देखने को मिली है, जो कि बिल्कुल पॉजिटिव संकेत है इसके लिए। और बाकी नेट प्रॉफिट मार्जिन और नेट नेट प्रॉफिट मार्जिन और ऑपरेटिंग मार्जिन में आप लोग देखोगे हमें इजाफा देखने को मिला। नेट प्रॉफिट मार्जिन ग्यारह पॉइंट ग्यारह दस पॉइंट एक एक परसेंट रहा, जबकि प्रीवियस में नाइन पॉइंट थ्री जीरो परसेंट था, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में फोर पॉइंट थ्री नाइन परसेंट। तो इसके अंदर भी हमें जरा भी इजाफा देखने को मिला है। और बात करें ऑपरेटिंग मार्जिन्स की, ऑपरेटिंग मार्जिन्स भी आप लोग देखोगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इंक्रीज है, but year on year basis पर डिक्रीज हुआ हल्का सा। तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स हैं, बिल्कुल इंपैक्ट पॉजिटिव देखने को मिलेगा। मार्केट एस्टिमेट को इसने बीट किया है फिर नहीं, चलिए वो आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर अगर बात करें अभी मार्केट एस्टिमेट तो तेरह हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ का रिवेन्यू एक्सपेक्ट किया गया था। इनकम इसकी आप लोग देखो बत्तीस हज़ार के आसपास है, तो रिवेन्यू के मामले में बीट किया है। ईपीएस की अगर मैं बात करूँ, अर्निंग पर शेयर हमने वो नहीं देखा भाई, तो अर्निंग पर शेयर यहाँ पर आप लोग देखोगे अब की बार कैसा रहा है, दो रुपये पचानवे पैसे का, और एक्सपेक्ट किया गया था दो चौरानवे, यानी कि एक्सपेक्टेड को बीट किया, तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स है। कल मंडे के दिन हमें इसमें अच्छी तेज़ी देखने को मिलने वाली है। Thank you for watching the video.